For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss a video from Bollywood Spy. क्लेक्शन के आकड़े 500 करोड को भी पार करने की तैयारी में हैं। जी हाँ दोस्तों इसी कलेक्शन के आकड़ों के साथ सलमान खान ने बॉक्स ऑफिस पर अपना ब्लॉक्बस्टर का थपा लगा ही दिया है। आपको बता दे ओवसीज मार्केट में टाइगर जिन्दा है ने औरड़ी 100 करोड से ज्यादा की कमाई कर ली है। दोस्तों 500 करोड का कलेक्शन इस फिल्म द्वारा बेहज जबरदस्त है। और हो भी क्यों ना अखिर सल्मान की ये फिल्म कई देश में तो बैन की गई थी जैसे पाकिस्तान और कुवेट ऐसे में इतने कम समय में इतनी कमाई तो काफी बहतरीन प्रदर्शन है। क्यों है न दोस्तों वेल इस बारे में आपके क्या राय हैं। हमें अपने विचार बताईए नीचे दिये गए कॉमें सेक्शन में और बने रही है सिर्फ और सिर्फ बॉल्लिवूट स्पाई के साथ। करते नजर आएंगे सल्मान। जी हाँ, इमामी ने सल्मान को बताऊर ब्रैंड अमबैस्डर साइन किया है। बता दे इससे पहले शारुक खान इमामी फेर अन्हांसम के ऑफीशल फेस थे और अब सल्मान खान उसमें आएंगे नजर। अगर आप इस बात से अंजान हैं तो बता दे मेगा स्टार अमिताब बच्चन, कंगना रनावत, करीना कपूर खान, रितिक रोशन और शाहिद कपूर भी इस ब्रैंड से जुड़े हुए हैं। तो दोस्तो इस बार में आपके क्या राए हैं? वेल हमें अपने विचार बताईए नीचे दिये गए कॉमन सेक्शन में और सब्सक्राइब करिए बॉलवट स्पाय को